तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। Welcome back to my channel.
Hello everyone, कैसे हैं आप सब। I hope कि आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और हम भी बिल्कुल बढ़िया हैं। तो देखिए आज सुबह सुबह जो है, सुबह के बजे होंगे, शायद सात बजे होंगे, तब मैं दिखा रही हूँ आपको। तो पानी बरस रहा है और दो तीन दिन से हमारे यहाँ मौसम मौसम जो है ख़राब चल रहा है। कितनी जल्दी मौसम बदल जाता है पता नहीं चल रहा है। थोड़ी देर में धूप हो जाती है और थोड़ी देर में पानी बरसने लगता है, अच्छा खासा अंधेरा हो छा जाता है। तो मौसम का काम तो ठीक है बदलना, मौसम तो बदलते ही हैं। और ये देखिए बाहर का मैं दिखा रही थी आपको, मैं अपने रास्ता दिखा रही थी, तो पानी अच्छा खासा गिर रहा है। और अभी दो तीन दिन पहले तो मतलब थोड़ी सी बूंदाबांदी हुई है, लेकिन आज थोड़ा सा अच्छा पानी बरस गया, मतलब तेज़ कह सकते हैं जैसे। तो इस तरीके से मौसम बदल रहा है पल पल में। तो मौसम का काम होता है बदलना, मौसम तो बदलते ही रहते हैं, लेकिन इंसानों को भी देखा है मैंने बदलते हुए, और आप सभी ने देखा होगा। इंसान भी मौसम से जल्दी रंग बदल लेते हैं, मौसम को थोड़ा सा टाइम लगेगा बदलने का, लेकिन इंसान बहुत जल्दी बदल जाता है। और ये देखिए मैं आपको दिखा रही थी कि मैं किस तरीके से अपने यहाँ घर में, जैसे कि अब हर साल करवा चौथ का व्रत रखते हैं, तो जो करवा होते हैं हमारे कच्चे वाले मिट्टी वाले, उनका मैं उपयोग किस तरीके से करती हूँ, तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैंने छेद कर दिया था उसमें, करवा में नीचे तली में छेद करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हमें इसमें लगाना है प्लांट, और मैं हमेशा इनमें प्लांट ही लगा के रखती हूँ, क्योंकि अच्छा होता है। एक तो हमारे घर में मतलब प्लांट लग जाएगा और दूसरा इसका उपयोग हो जाएगा। और वैसे इसका और कोई उपयोग कर नहीं सक, मतलब होता नहीं है, क्या उपयोग हो सकता है इतने छोटे से करवा का। तो मैं इसमें मिट्टी भर दूँगी और लगा दूँगी प्लांट, और वो देखने में तो खूबसूरत होते ही हैं, अच्छे लगते हैं, रंग बिरंगे होते हैं। तो हमें कुछ उसमें और करने की ज़रूरत नहीं होती है कि कोई हमें कारीगरी करनी है, बस वो वैसे ही बहुत सुंदर लगते हैं। और हमारे यहाँ अच्छे से मतलब डेकोरेट होके ही आते हैं, तो मैं कुछ डेकोरेट करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो बस इसको मैंने ये किए, बैटरी का जो पानी आता है तेज़ाब वाला, वो काटा था, उसमें मैं काफ़ी काफ़ी दिनों से प्लांट लगाए हुए थे, लेकिन अब ये इसको रखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती थी, गिर जाता था यहाँ वहाँ, तो मैं इसकी मिट्टी निकाल के अपने छोटे छोटे जो करवे हैं उनमें भर दूँगी। और अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैं किस तरीके से, और जितने भी यहाँ पे मेरे प्लांट लगे हुए हैं या जिस चीज़ में लगे हुए हैं, वो सब मैंने ऐसे ही वेस्ट मटेरियल जो होता है उसी से लगा दिए हैं। हम कबाड़ में बेचते हैं इन डिब्बों को या फेंक देते हैं, तो ये इसका कोई मतलब नहीं होता है। और इनको हम थोड़ा सा कलर वगैरह करके और मिट्टी भर के लगा देते हैं, तो ये सुंदर लगने लगते हैं। और गर्मियों में मैं इनको सबको अंदर रख देती हूँ रूम में, बहुत अच्छे लगते हैं। अभी थोड़ी सी धूप की प्रॉब्लम होती है ना, तो इनको धूप धूप भी ज़रूरी होता है, तो इसीलिए मैं इनको बाहर रखे हुई हूँ। और बस तो इस टाइम पे इनकी अच्छी मतलब लगा दूँगी और ये अच्छे खासे हो जाएंगे, थोड़ी सी इनमें ग्रोथ भी हो जाएगी। इसके बाद जब अच्छी तेज़ गर्मियाँ होती हैं तो फिर मैं कमरों में रख देती हूँ अंदर और सुंदर लगते हैं ये बहुत अच्छे। टेबल पे रख दिया, कहीं भी रख दिया और इनका प्लांटर जो है वो मैं खुद ही अपने वेस्ट मटेरियल से तैयार कर लेती हूँ और कलर वगैरह कर दिया, तो ये करती रहती हूँ मैं। तो ये मिट्टी जो है मैं जो भी करवा है, मेरे तीन करवा रखे हुए थे और बाकी के कुछ छत पे प्लांट लगे हुए हैं और छोटे छोटे से बाद में ऐसे वाले प्लांट जो कम मिट्टी में ग्रोथ कर जाते हैं और उन्हीं प्लांट को लगाऊंगी। तो मैं इसमें लगाऊंगी जेड प्लांट। और जेड प्लांट की खासियत ये होती है कि ये जेड प्लांट जो है धूप में तो ठीक है, मतलब बग़ैर धूप के भी अच्छा सर्वाइव करता है। तो मैंने इसीलिए और, और कम मिट्टी की ज़रूरत होती है इसको, बहुत ज़्यादा बड़े गमले की या उसकी ज़रूरत नहीं होती है, तो छोटे सी कम मिट्टी में भी ये सर्वाइव कर जाता है। तो करवा छोटा होता है, उसमें मिट्टी भी कम जाए जाएगी, तो मैं बस यही जेड प्लांट लगा दूँगी। तो कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनको मिट्टी की कम ज़रूरत होती है, जैसे कि मनी प्लांट है। मनी प्लांट को भी कम मिट्टी में ही हो जाता है, वो पानी में भी हो जाता है, मिट्टी में भी हो जाता है और धूप में भी होता है और छाया में भी होता है, लेकिन हाँ थोड़ी सी धूप तो चाहिए होती है। तो मैं कुछ सिस्टर जो है मेरी, जो मैं देखती हूँ उन लोगों को, तो अगर वो अंदर लगाती हैं तो अंदर ही रखती हैं उनको पौधों को, लेकिन ऐसा नहीं है इस टाइम पे तो धूप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जैसे कि इस टाइम पे अगर आप चाहें तो बाहर ही रखें, क्योंकि इस टाइम पे तो वैसे बाहर ही धूप नहीं आ रही है और खाना बनाने के लिए उन्हें धूप की ज़रूरत होती है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल से धूप नहीं चाहिए, उन्हें धूप चाहिए होती है। तो जैसे कि अगर आप कोई इंडोर प्लांट है उसको अंदर रखे हुए हैं तो पंद्रह दिन में या बीस दिन में एक दो दिन के लिए ज़रूर उन्हें बाहर रख दें, तो अच्छे से चल जाते हैं। मतलब फिर उनकी पत्तियां जो है पीली नहीं पड़ती हैं। या अब अभी इस टाइम पे आप देखेंगे छत पर आ, खुले में भी रखे हुए हैं तो धूप कम आ रही है तो पत्तियां जो हैं पीली हो रही हैं। तो ये है देखो जेड प्लांट, और ये बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। मैं ऊपर मेरे गमले में लगे हुए हैं तो मैं वहाँ से तोड़ के लाई हूँ। ये देखिए मैंने कप में भी लगाया हुआ है, वही दिखा रही थी मैं, ये जेड प्लांट है और इसको हम फिर बाद में अंदर कमरों में रख सकते हैं और बहुत सुंदर लगता है, मतलब बहुत प्यारा पत्ता होता है इसका, मोटा सा, और पानी की भी बहुत कम ज़रूरत होती है। तो एक सिस्टर है मेरी, वो कह रही थी कि उनको अच्छा लगता है प्लांटिंग करना और gardening करना, लेकिन उनका उनके हाथ से पौधे जो हैं लगते नहीं हैं। तो ऐसा नहीं है डियर, ये सब कहने की बातें होती हैं कि मेरे हाथ से नहीं लगते हैं या कुछ भी। थोड़ा सा उनका जो वो होता है ना, जैसे जैसे हम कहते हैं कि आइडिया। तो जब हम अनुभव, जैसे हम कोई काम करते हैं तो वो हमें हो जाता है तो समझने लगते हैं हम उनको, बस उसी की कमी होती है अनुभव की। और ऐसा कुछ नहीं है कि आपके हाथों से नहीं लगते हैं या वो है, और सबके हाथों से लगते हैं। थोड़ा सा ही हमें इतना ध्यान देने की ज़रूरत होती है कि पर्याप्त धूप मिल सके उनको, पानी ज़्यादा ना हो और ना ही कम हो। और कभी कभार ऐसा होता है कि हम लोग बस पानी डालते जाते हैं, डालते जाते हैं, सड़ जाती हैं जड़ें उनकी। और तो इन सब चीज़ों का ध्यान देना होता है, बस थोड़ा थोड़ी छोटी छोटी सी बात है। थोड़ा सा उनको मतलब खाद वगैरह जो है वो भी अच्छा मिलता जाए तो वो अच्छे से सर्वाइव करते हैं। और इसके लिए हमें टाइम की भी बहुत ज़रूरत होती है। जैसे कि अब कभी कभार ऐसा होता है हमारे पास घर के कामों, काम इतने होते हैं कि हम इन सब चीज़ों के लिए टाइम नहीं निकाल पाते हैं। लेकिन जब हमने लगाए हैं या लगाते हैं या शौक़ रखते हैं तो इनके लिए भी हमें टाइम निकालना पड़ता है। तो ये जो मेरा टाइम है, वैसे मेरा काम सब अंदर पड़ा हुआ है, मैं बता दूँ। और काफ़ी दिनों से मैंने इनमें वो करके छेद करके रखे हुए थे, बस मिट्टी नहीं भर पा रही थी मैं। तो आज मैंने जब सब चले गए तो फिर मैंने पहले मैंने सोचा पहले मैं इनका ही काम कर देती हूँ और अंदर आप मतलब झाड़ू वाड़ू सब डस्टिंग वस्टिंग सब पड़ी हुई है और सबसे पहले मैंने इनका काम कर दिया है। अब ये लग गए हैं, अब ये अपने आप वर्क मतलब सर्वाइव होते रहेंगे। और अभी फ़िलहाल मैंने यहाँ पे ही सब ये रखे हुए हैं, फिर इसके बाद मैं अंदर गर्मियों में जब तेज़ धूप होती है ना तो अंदर रख देती हूँ। तो मैं आपको दिखा रही थी कि एक ग्वालन है, इसको ग्वालन कहते हैं हमारे यहाँ। ये देखिए मैंने लगा दिया है जेट जेट प्लांट और आप कुछ ही दिनों में देखेंगे कि ये इतना घना और वो हो जाएगा, बहुत सुंदर लगेगा। तो ये सब मैंने बनाए हुए हैं। अब मैं आपको दिखा दूँ, ये कांच की शीशी है, इसमें मैंने पेंटिंग की है। और ये बाकी के जो पीछे आप देख सकते हैं ये सब पानी में लगे हुए हैं। और ये देखिए करवा में ही मैंने लगा दिए हैं और ये ग्वालन है तो वो एक कप में लगा दिया था जेट प्लांट और ग्वालन के सर पे रख दिया। बहुत सुंदर लगता है, मतलब इस तरीके से आप अपने गार्डन को सजाएंगे तो बहुत सुंदर लगेगा। और गार्डन भी मतलब गमले और प्लांट तो सब लगा लेते हैं, लेकिन अगर इस तरीके से छोटे छोटे से रंग बिरंगे हम कुछ आ, लगा के मतलब बना के अपने हाथों से रखते हैं ना तो बहुत अच्छा लगने लगता है। तो ये आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है। तो आज मैंने ये सारा काम अपना कर दिया है और अब मैं फ्री हो गई हूँ, क्योंकि ये काफ़ी दिनों से मैं इनमें छेद करके रखे हुई थी। छेद तो कर दिए थे लेकिन मिट्टी नहीं भर पा रही थी, तो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जो जितना भी है, ये देखिए मैं आपको ग्वालन दिखाती हूँ, बहुत खूबसूरत लग रही थी इस तरीके से। तो जैसे मेरे कोई जो कप होते हैं उनके, मैं इसके डंठल भी नहीं, मतलब कुछ भी नहीं टूटा है, लेकिन फिर भी मतलब थोड़ा सा कहीं से टूट गया या चटक गया, तो इस तरीके से मैं छोटे छोटे प्लांट जो होते हैं ना वो लगा देती हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही है। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं कमेंट।